हाइपोथेसिस की स्टेटमेंट को क्लियरली कंसाइजली लिखने के बाद जो फ़ायदा हमें मिलता है वो ये है कि इस हाइपोथेसिस को ऑब्वियसली हमने अब रिसर्च के अगले प्रोसेस में इस पे इन्वेस्टिगेट करना है। अगर आपका हाइपोथेसिस क्लियरली स्टेटेड होगा तो ये आपको हेल्प करता है प्रॉपर सैंपल सेलेक्ट करने में, टूल की डेवलपमेंट में, रिसर्च के डिज़ाइन को चूज़ करने में और रिसर्च के बाकी प्रोसीजर्स का तयन करने में। मसलन हमने अगर हाइपोथेसिस में लिखा कि लो अचीविंग स्टूडेंट्स के बारे में है, तो इसका मतलब है मुझे अपने सैंपल के लिए यहाँ से गाइडेंस मिलती है कि वो लोग जो इस कैटेगरी में फॉल करेंगे वही इस स्टडी का सैंपल हो सकते हैं। और फिर उसके ऑब्वियसली सैंपल सिलेक्शन के प्रोसीजर्स हैं जो मैं यहाँ से आगे फॉलो करता हूँ। इसी तरह अगर हाइपोथेसिस की स्टेटमेंट कहती है कि आपको इफेक्टिवनेस देखनी है, डिफरेंस देखना है, तो ये लफ्ज़ जो इफेक्टिवनेस या डिफरेंस आप हाइपोथेसिस में इस्तेमाल करते हैं ये बेसिकली फिनोमेना है। ये आपके स्टडी के नतीजे में हासिल होने वाले डेटा को एनालाइज करने के बारे में आपको गाइड करता है। अगर मेरा हाइपोथेसिस डिफरेंस से मुतल्लिक है तो स्टेटिस्टिक्स में टेस्ट ऑफ डिफरेंस जितने भी हैं वो अलहदा से डिफाइंड है। ये पहला लफ्ज़ हाइपोथेसिस का मुझे बता देता है कि मेरे एनालिसिस में कौन से इन्फ्रेंशियल टेस्ट रेलेवेंट होंगे और कौन से नहीं रेलेवेंट होंगे। इसी तरीके से देखिए तो हाइपोथेसिस की स्टेटमेंट जो है उसमें की गई कमिटमेंट, या जिसको आप कहते हैं एक तरह से मफरूज़ा है वो जिसको मैंने टेस्ट करना था, तो उसके अंदर दी गई जो फिनोमेना है, जो डाटा कलेक्शन का प्रोसीजर है, वेरिएबल्स की नौइयत है, इन तमाम चीज़ों की इंफॉर्मेशन मुझे ये हेल्प करती है कि मैं अपने हाइपोथेसिस को टेस्ट करूं फॉर वेरिफिकेशन और फॉर रिजेक्शन। या वो मेरा डाटा उस उस प्रेमिस को सपोर्ट कर देगा जो मैंने हाइपोथेसिस में लिखा, या वो उसको रिजेक्ट कर देगा। अमूमन लोगों के ज़हन में ये बात समहाउ पाई जाती है कि अगर आपकी स्टडी के हाइपोथेसिस जो हैं वो यानी एक्सेप्ट हो जाए, आप प्रूव ना कर पाए अपने नल हाइपोथेसिस में दी गई स्टेटमेंट को, तो शायद इससे रिसर्च बुरी हो जाती है। देखिए, हाइपोथेसिस टेस्टिंग का कुछ भी नतीजा हो, यानी आपका डाटा आपके हाइपोथेसिस को सपोर्ट करे या आपका डाटा आपके हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करे, ना सपोर्ट करे, दोनों सूरतों में ये फाइंडिंग है, ये रिज़ल्ट है और इस दोनों सूरतों में इस रिज़ल्ट की अहमियत है। सो आपने कभी भी एज ए रिसर्चर अपने ऊपर ये बार, ये वज़न नहीं उठाना कि हाइपोथेसिस को वेरीफाई करना या हाइपोथेसिस का दुरुस्त साबित होना, गलत साबित होना, ये आपकी ज़िम्मेदारी है।
आपकी ज़िम्मेदारी करेक्ट डिज़ाइन है, करेक्ट सैम्पलिंग है, करेक्ट टूल्स है, करेक्ट डाटा कलेक्ट करना है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। उस डाटे को मुनासिब तरीके से एनालाइज करना है, और मुनासिब तरीके से मुराद जो आपके फिनोमिना की डिमांड है, आपके हाइपोथेसिस में जो आपने कहा था जो उसकी डिमांड है, उसके मुताबिक करेक्ट टेस्ट इस्तेमाल करके उसको एनालाइज करना है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। रिज़ल्ट क्या आता है ये आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है, उसी को देखने के लिए तो ये सारा प्रोसेस किया था। अब अगर वो रिज़ल्ट ये कहे कि आपका हाइपोथेसिस रिजेक्ट होना चाहिए, आपका हाइपोथेसिस एक्सेप्ट होना चाहिए, तो आप दोनों सूरतों में उसके एक्सेप्ट होने या रिजेक्ट होने की वजूहात जो हैं वो लोगों के सामने लाएंगे और वही आपकी स्टडी की कंट्रीब्यूशन कहलाएगी। सो प्रूवन नॉट प्रूवन वाला मामला, ये ज़िम्मेदारी रिसर्चर पे नहीं पाई जाती, ठीक है। और किसी भी हाइपोथेसिस का एक्सेप्ट हो जाना या रिजेक्ट हो जाना बहुत सारे नए हाइपोथेसिस को जन्म देता है, बहुत सारे नए मफरूज़ों को, नई रिसर्च की की तरफ इंडिकेशन देता है। तो लिहाजा इसकी अहमियत किसी भी तरीके से रिज़ल्ट के साथ मुंसलिक नहीं है, अहमियत उसको करने के प्रोसीजर्स में और उसको एनालाइज करने के दुरुस्त तरीक़ों की सिलेक्शन में उसकी अहमियत जो है वो वो उससे मुंसलिक बात है, रिज़ल्ट से मुंसलिक बात नहीं है।